भारतीय रियासत maharashtra के भीवंडी तालुका बंगला पाड़ा ग्राम पंचायत की हुदूद में मालोड़ी देहात में रसोई gas cylender धमाके में मियां बीवी समेत पाँच बरस का बच्चा शदीद तौर से जख्मी हो गया। धमाके की होने वाली ज़बरदस्त आवाज़ की वजह से पूरे गांव में ज़बरदस्त अफरा तफरी का माहौल पैदा हो गया। इस हादसे में 32 साला दिनेश गौतम और उसकी 30 साला अहलिया रेणुका दिनेश गौतम और पाँच साल का बेटा सतीम आग की जद में आकर शदीद तौर से जख्मी हो गए हैं, जिन्हें मुकामी अफराद ने थाने के सिविल अस्पताल में दाखिल कराया, मगर उनकी तशवीशनाक सूरत हाल को देखते हुए डॉक्टर्स ने मुंबई के जय अस्पताल रेफर कर दिया है, जहां तीनों जेर इलाज हैं। पुलिस जराये के मुताबिक भिवंडी तालुका के बंगला पाड़ा नामी कबायली इलाके में मकीन दिनेश गौतम ने भारत पेट्रोलियम कंपनी का gas cylender ले रखा था। शाम के वक्त सिलेंडर से गैस रिसाव होना शुरू हो गया, मगर उस तरफ अहले खाना के किसी भी फर्द ने ध्यान नहीं दिया। अचानक देर शाम बिजली सप्लाई मुतासिर होने के सबब घर में रोशनी के गर्ज से दिया जलाने के दौरान सिलेंडर के रिसाव होने वाली गैस से धमाके और आतिशज़दगी में तीनों शदीद तौर से जख्मी हो गए और घरेलू साजो सामान भी तबाह व बर्बाद हो गया।